इस शिलोक के माध्यम से भगवान श्रीक कृष्ण अर्जुन के माध्यम से पूरी दुनिया को एक भरोसा दे रहे हैं कि जब जब पृत्वी के उपर अधर्म हावी होगा तब तब भगवान उत्पन होंगे और अधर्म से मानव जाती को बचाएंगे आज हमारे देश के अंदर जो हालात हैं इतना ज़्यादा अधर्म हो गया इतना ज़्यादा अधर्म हो गया है खुले आम मेलेज को खरीदा जा रहा है खुले आम सरकारें गिराई जा रही हैं जितने भरष्ट लोग हैं उनको अपनी पार्टी में ये लोग शामिल करके उनक लोगों के लिए स्कूल बनाने वाला मनिस सिए सो दिया जेल के अंदर ये. लोगों के लिए स्पताल बनाने वाला सेतिंधर जेल जेल के अंदर हे. चार हो तरफ हाहकार है. लोग बहुत दुखी एं. और इन लोगों को पूरा confidence है कि 370 seat लेके आंगे, वो खुले आम कह रहे हैं हम तो 370 seat ला रहे हैं इस देश के 140 करोड़ लोगों की हमें जरूरत नहीं है, तुम अपना घर बैठना तुमें vote डालनी है, डालनी है, निन डालनी हैं, इतना अधर्म हो गया, भगवान श्री कृष्ण ने टै किया है कि वो सीधे तोर पे हस्तक्षिप करेंगे, तो जो ये पूरा चंडिगड़ चुनाव हुआ, चंडिगड़ चुनाव के अंदर ये कोई तफाक नहीं था उस दिन कैमरे के अंदर इनकी कुकर्म, इनकी कारस्तानिया, गलत कारस्तानिया कैमरे के अंदर कैप्चर हो गई, उस दिन हमने देखा वीडियो के अंदर सारे चिला रहे हैं, ये कैमरे हटाओ, कैमरे नहीं हट पाई उस दिन, सब कुछ कैप्चर हो गया, क्यूं? वहाँ पे भगवान मौझूद है, भगवान ने कैमरे हटने ने दिया, इनकी सारे कुकर्म कैप्चर हो गए, और कल जिस तरह से सुप्रीम कोट के अंदर ये पूरा फैसला सुनाया गया, ऐसा लगा जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के जिवा के उपर उनके अंदर भगवान मौझूद है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के जरिये भगवान बोल रहे हैं, पूरे देश का एक बर विश्वास जागा, जो देश ये समझने लगा था कि बीजेपी को हराया नहीं जा सकता, लोगों को संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं आ गया हूँ, मैं आपके साथ हूँ, आप अपना करम करो, करम करने में पीछे मत हतना, आप अपनी आवाज उठाओ, अन्याए के खिलाफ आवाज उठाओ, आप वोट डालने के लिए जाओ, कुछ लोग इसलिए वोट डालने न कहना चाहता हूँ कि अनिल मसी जो है, उसने जो गडबड की, उसकी सजा के लिए तो और्डर हो गए हैं, लेकिन वो तो प्यादा था, उसके जो मास्टर माइंड हैं, उसके जो मालिक हैं, जन्होंने आदेश दिया ये सारा जनतंतर का चीर हरन करने का, जनतंतर की ऐसी तैस करने का, सजा उनको मिलनी चाहिए, और उनके ऊपर देश द्रोह का मामला चलना है, जो व्यक्ति इस देश के चनतंतर के खिलाफ के साथ खिलवाड करेगा, वो देश द्रोह कर रहा है, अगर आपके एक दो कुश्शन से, हमारे पार्शदों को फोन आ रहे हैं, हमारे पार् कर रहे हैं, किसान के रहे हैं, किसान हमारे अन्न दाता है, किसान सबसे ज़्यादा महनत करता है, पसीना बहाता है, रात दिन महनत करता है, सरदियों के अंदर, गर्मियों के अंदर, बरसात के अंदर, हमारे लिए अन उगाता है, उनकी जो भी, वो गरीब है, अमीर तो नह मिलना चाहिए मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए उसके बाद क्यों नहीं मांते किसान को ये क्यों करना पड़ रहा है कि अध्युक्राइब